नमस्कार दोस्तों, apnatrader में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि GTT order क्या होता है और Zerodha की ऐप में या Zerodha वेब में भी दोनों में कुछ खास फर्क नहीं है। तो इसमें अगर आप GTT order लगाना चाहते हैं तो कैसे लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जिस भी शेयर पे आपका GTT order लगाना है उसे आपको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करना है। जैसे आप देख सकते हैं ये मेरी पांच वॉच लिस्ट है। आ, वॉच लिस्ट का यहाँ टॉप पे आप नाम भी चेंज कर सकते हैं वॉच लिस्ट का। आ, ये सब वॉच लिस्ट में कैसे ऐड करते हैं, नाम कैसे चेंज करते हैं, ये सब आप आ, देखना चाहें तो मैंने एक वीडियो बनाया है, मैं टॉप राइट से उसको लिंक कर दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। तो ऐड करने के बाद इस तरह से आपके नाम आपके सामने आ जाएंगे। तो मान लीजिए आपको SBIN पर GTT order लगाना है। तो पहले समझते हैं GTT order होता क्या है। GTT मतलब Good Till Triggered, मतलब आप एक ऑर्डर प्लेस करते हैं। नॉर्मल ऑर्डर GTT के अलावा आप कोई भी ऑर्डर, जैसे मान लीजिए आप एक बाय ऑर्डर यहाँ पे लगाते हैं, तो इनमें से कोई भी आपका ऑर्डर हो, चाहे वो CNC order हो, चाहे MIS order हो, मार्केट लिमिट, स्टॉप लॉस, ये सारे जो ऑर्डर हैं, ये सारे ऑर्डर दिन के आखिरी में जो है कैंसिल हो जाते हैं अगर ऑलरेडी एग्जीक्यूट नहीं हुए हों। फिर से समझ लीजिए, ये कोई भी ऑर्डर हो, चाहे CNC हो, चाहे MIS order हो, उसमें चाहे Market Order हो, चाहे Limit Order हो, चाहे स्टॉप लॉस ऑर्डर हो, अगर वो ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ है दिन के आखिरी में, यानी तीन बज के तीस मिनट तक अगर वो ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ है तो तब वो कैंसिल हो जाता है, जिसे बोलते हैं डे एंड में कैंसिल हो जाता है। लेकिन यदि आपको ऐसा ऑर्डर प्लेस करना चाहते हैं, मान लीजिए जैसे ये है SBIN यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, जिसका प्राइस अभी एक सौ बयासी जा रहा है, ठीक है, अभी राइट now एक सौ बयासी पॉइंट पांच, एक सौ बयासी पॉइंट पैंतालीस से पचपन के बीच में घूम रहा है। आप चाहते हैं कि मैं एक ऐसा ऑर्डर प्लेस करूं कि जब इसका प्राइस एक सौ सत्तर पे आए, जबकि मुझे पता है कि आज ये एक सौ सत्तर पे नहीं आएगा, लेकिन जिस दिन भी एक सौ सत्तर पे आए मैं इसे खरीद पाऊं, तो उसका ऑर्डर आप कैसे लगाएंगे? आप नॉर्मल ऑर्डर में अगर यहां पे एक सौ सत्तर का अगर आप मान लीजिए CNC में Limit Order लगाते हैं, यहां पे आप इस तरह से एक सौ सत्तर का अगर बाय ऑर्डर लगाते हैं तो ऑर्डर वो प्लेस हो जाएगा, आपको यहां पे ऑर्डर में पेंडिंग में दिखाई देगा। हम्म, आप, आप देख सकते हैं कि ये पेंडिंग में है और ये आज दिन खत्म होने से पहले पहले अगर प्राइस एक सौ सत्तर पे आया तो एग्जीक्यूट होगा और नहीं आया तो नहीं एग्जीक्यूट होगा। लेकिन नहीं एग्जीक्यूट हुआ तो डे के एंड में वो कैंसिल हो जाएगा। तो अभी हम इसे कैंसिल कर देते हैं। तो अगर आपको इस तरह का ऑर्डर लगाना है कि जब भी एक सौ सत्तर पे आए तो कैसे, तो यहां आप देखेंगे कि नीचे क्रिएट GTT Order है, इधर से एरो बना देता हूं। तो ये जो ऑर्डर है, आप चाहें जैसे थोड़ा और बड़ा करके यहाँ पे मार्केट डेप्थ देख सकते हैं कि किस तरह के बिड्स और ऑर्डर हैं। और जब आप क्रिएट GTT Order पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का आपका ऑर्डर निकल के आता है। टॉप राइट कॉर्नर में आपको GTT दिखेगा। तो ये ऑर्डर आप बाय टाइप का भी हो सकता है, सेल टाइप का भी हो सकता है। सेल टाइप के ऑर्डर रेड में दिखते हैं, बाय ब्लू में दिखते हैं। ठीक है, तो अगर अभी यहां मैं एक देखिए, इसमें एक trigger price होता है और एक प्राइस होता है। दोनों का मतलब समझिए कि क्या मतलब हुआ। मैं चाहता हूं कि जब 170 पे आए तो मुझे मिले, तो ये मेरा प्राइस है जो मैं बोल रहा हूं कि 170 पे जब आए तब मुझे आप मान लीजिए 100 क्वांटिटी इशू कर दीजिए। ठीक है, ये मुझे ऑर्डर करना है। और ये जो है Limit Order है, यहां पे देखिए Limit Order का मतलब है कि मैं अपना प्राइस यहां स्पेसिफाई कर रहा हूं। CNC Order है मतलब मैं फुल कैश में कर रहा हूं, इसके लिए कोई मार्जिन अवेलेबल नहीं है। तो ये दो चीजें। अब इसके ऊपर आप समझिए कि ट्रिगरिंग प्राइस क्या होता है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और ये आपको क्या सेट करना चाहिए वो, वो भी समझिए। आ, ये एक प्राइस है जब आप मेंशन करते हैं, जैसे मैं मेरे केस में मैं बोलूंगा कि let's say जब प्राइस 171 आ जाए, जो कि अभी के प्राइस से ये यहां पे आपको दिखा रहा है कि लगभग सवा छह परसेंट डाउन है, एलटीपी मतलब लास्ट ट्रेडेड प्राइस, तो यानी अभी जो लास्ट जो प्राइस ट्रेड हुआ है उससे सवा छह परसेंट नीचे है। जब ये प्राइस आ जाएगा 171 का, तब मेरा ऑर्डर मार्केट में चला जाएगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, क्योंकि ऑर्डर हमारा कितने पे है, 170 पे है। और मान लीजिए उस दिन मार्केट 171 पे आया, 171 से थोड़ा और नीचे गया, लेकिन फिर भी हो सकता है कि 170 ना पहुंचे, तो उस केस में आपका ऑर्डर जो है ट्रिगर्ड, GTT मतलब Good Till Triggered, तो आपका ऑर्डर ट्रिगर हो जाएगा, लेकिन अगर 170 का प्राइस नहीं आया तो एग्जीक्यूट नहीं होगा और डे एंड पे फिर कैंसिल हो जाएगा। तो नॉर्मली अगर आपको 170 पे खरीदना हो तो आप ये प्राइस भी सेम ही रखिए। तो उससे क्या होगा कि जब प्राइस 170 पे आएगा तभी आपका ऑर्डर जाएगा और ऑर्डर भी 170 पे ही जाएगा। तो very high chances, almost 100% chances आप मान सकते हैं कि ऑर्डर ट्रिगर होगा। ठीक है, ऑर्डर प्लेस करने के लिए आप इसको आप इस तरफ को मूव करेंगे तो आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। तो ये आपका ऑर्डर जो है ये प्लेस हो गया। लेकिन ये देखिए कि ये ऑर्डर आपके पेंडिंग ऑर्डर्स में नहीं आता है, ये आपके एग्जीक्यूटेड ऑर्डर में भी नहीं आता। एग्जीक्यूटेड ऑर्डर में तब आएगा जब वो ऑर्डर एग्जीक्यूशन में चला जाएगा। अभी इसे देखने के लिए आप यहां पे देख सकते हैं GTT Order का जो टैब है, आप उसमें जाएंगे तो आपको दिखाई देगा कि आपका order State Bank of India का, जिसकी क्वांटिटी 100 है, जिसका प्राइस आपने लिखा हुआ है, जिसका एलटीपी यानी लास्ट ट्रेडेड प्राइस आपको दिख रहा है। तो अभी जब भी ये प्राइस जो है जब भी ये प्राइस trigger price के पास आएगा आपका ऑर्डर मार्केट में चला जाएगा और मार्केट में इस प्राइस पे आपका ऑर्डर जाएगा और ये आपकी क्वांटिटी रहेगी। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा कि, कि किस तरह से आ, आपका बाय ऑर्डर जाता है। इसी तरह से अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई शेयर है, जैसे अभी मेरे पोर्टफोलियो में इस समय इस समय कोई भी होल्डिंग में भी नहीं है और पोजीशन में भी अभी कोई शेयर नहीं है, ये सारे जो हैं ये बैंक निफ्टी के ऑप्शंस हैं। अभी मैं वो सेल वाला नहीं समझा सकता हूं, लेकिन मान लीजिए अगर कोई मान लीजिए कोई आपके होल्डिंग में कोई शेयर है, आपसे सेल करना चाहें तो सेम प्रोसीजर है। आपको सिर्फ यहां पे बाय की बजाय आपको सिर्फ यहां पे बाय की बजाय सेल सेलेक्ट करना है और सेम उसी तरह से trigger price देना है, उसी तरह से आपको आपका अपना सेलिंग प्राइस देना है। तो इट्स अ सेम प्रोसीजर। तो आई होप गाइज आपको समझ में आया होगा कि GTT order क्या होता है और Zerodha में GTT order कैसे लगाते हैं। Good Till Triggered, ट्रिगर होने के बाद ऑर्डर खत्म हो जाता है। अगर आपने ट्रिगर और एग्जीक्यूशन प्राइस सेम नहीं रखा है तो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि ऑर्डर ट्रिगर हो लेकिन एग्जीक्यूट ना हो। तो इसलिए ध्यान रखिए, ऑलमोस्ट पास पास में रखिए तो अच्छा चांस है ऑर्डर के 100% ट्रिगर होने का। So that's it guys, if you like the video please like and subscribe. Take care, bye bye.